अगर आप YouTube पर bollywood song को री अपलोड कर कर YouTube से पैसा कमाना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। इस वीडियो आपके लिए ऐसा ज़बरदस्त तरीका लेकर आया हूं जिससे आप YouTube पर bollywood song को री अपलोड कर कर YouTube से लाखों रुपए की अर्निंग करने वाले हो। YouTube पर बहुत सारे क्रिएटर हैं सिर्फ और सिर्फ bollywood song को अपने YouTube चैनल पर री अपलोड कर कर लाखों रुपए YouTube से कमा रहे हैं। मैं आपको यहाँ पर प्रूफ दिखाने वाला हूँ। मैं YouTube एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ और मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ lofi सॉन्ग। मैंने यहाँ पर lofi सॉन्ग सर्च किया। अब यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारा यहाँ पर lofi सॉन्ग आ चुका है। जो bollywood song है वो यहाँ पर बहुत सारा आ चुका है। अब यहाँ पर वीडियोस देखो, इनकी वीडियोस पर व्यूज़ कितना है, तीन दिन के अंदर 66 के यहाँ पर व्यूज़ आया हुआ है। और यहाँ पर देखो सात दिन के अंदर यहाँ पर ढाई लाख यहाँ पर व्यूज़ आया हुआ है। तो मैं यहाँ पर फर्स्ट चैनल पर विजिट कर जाता हूँ और यहाँ पर आप सब्सक्राइबर देख सकते हो इनके चैनल पर एक लाख प्लस यहाँ पर सब्सक्राइबर है इनके चैनल पर। और वीडियोस कितनी अपलोड किया है, 38 वीडियोस इन्होंने अपने चैनल पर अपलोड किया है। और इनकी वीडियोस पर आप व्यूज़ देखो, तीन दिन के अंदर 66 के व्यूज़ आया हुआ है और वन मंथ के अंदर 565 के यहाँ पर व्यूज़ आया हुआ है। इनके मैं वीडियो सेक्शन पर चला जाता हूँ और मोस्ट पॉपुलर वीडियोस पर चला जाता हूँ। अब यहाँ पर आप यहाँ पर व्यूज़ देख सकते हो, 8.5 मिलियन व्यूज़ आया हुआ है सिर्फ और सिर्फ एक साल के अंदर अंदर। और इनकी वीडियोस पर मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो ऐड आया है, यहाँ पर ऐड आ चुका है। इसका मतलब यह है कि इनका चैनल यहाँ पर मोनेटाइज है और इनको YouTube की तरफ से कोई भी तरह का कॉपीराइट स्ट्राइक, कॉपीराइट क्लेम कुछ भी यहाँ पर नहीं आने वाला है। यहीं पर नहीं आया है तभी तो इनके यहाँ पर YouTube चैनल पर ऐड आया हुआ है। अब यहाँ पर आप सॉन्ग सुनो, आपने यहाँ पर सॉन्ग सुन लिया। ये bollywood song को अपने YouTube चैनल पर अपलोड कर रहे हैं और YouTube से लाखों रुपए की अर्निंग कर रहे हैं। आपको यहाँ पर ऐसे यकीन नहीं होगा, मैं आपको यहाँ पर इनकी अर्निंग दिखाने वाला हूँ। मैं इनके थ्री डॉट पर चला जाता हूँ और यहाँ पर इनके लिंक को मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। ठीक है, मैंने इनके कोई लिंक को यहाँ से कॉपी कर लिया है। अब मैं चाहता हूँ गूगल क्रोम पर और मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ सोशल ब्लेड। सोशल ब्लेड को मैंने यहाँ पर सर्च कर लिया है और सोशल ब्लेड यहाँ पर ओपन हो चुका है। ठीक है, अब मैं इनके लिंक को यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। मैंने लिंक को यहाँ पर पेस्ट कर दिया। अब मैं यहाँ पर इसको सर्च कर लेता हूँ। अब जो रिजल्ट निकल कर आने वाला है वो देखकर आप शॉक होने वाले हो, मैं गारंटी देता हूं आपको। अब यहाँ पर आप देख सकते हो इनके चैनल पर 30 डेज के अंदर कितने व्यूज आया हुआ है, 1.314 मिलियन यहाँ पर व्यूज आया हुआ है। और इन्होंने सब्सक्राइब यहाँ पर देख सकते हो कितना जनरेट किया है इन्होंने इस मंथ, यहाँ पर आप देख सकते हो एस्टिमेटेड मंथली अर्निंग यहाँ पर आप देख सकते हो 328 यहाँ पर डॉलर्स लेके 5.3 के डॉलर तक ये अर्न कर रहे हैं। यहाँ पर मैक्सिमम देखो 5.3 के डॉलर तक ये अपने यूट्यूब चैनल से अर्न कर रहे हैं। अगर मैं यहाँ पर मिनिमम लूँ तो यहाँ पर मैं वन थाउजेंड डॉलर को ले लेता हूँ और वन थाउजेंड डॉलर का इंडियन रुपीज़ में कितना बन रहा है मैं आपको वो दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ यूएसडी। मैंने यहाँ पर यूएसडी सर्च किया और मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ वन थाउजेंड डॉलर। मैंने वन थाउजेंड डॉलर सर्च किया। अब यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर एट्टी टू थाउजेंड रुपीज़ ये अपने यूट्यूब चैनल से अर्निंग कर रहे हैं। लमसम एक लाख रुपए के लमसम आप मान लो, एक लाख रुपए के लमसम अपने यूट्यूब चैनल से ये अर्निंग कर रहे हैं। अब आपके अंदर उत्साह हो गई होगी कि मैं यूट्यूब चैनल पर किस तरीके से lofi सॉन्ग को क्रिएट कर कर अपने यूट्यूब चैनल पर डालूं जिससे मुझे कोई भी तरह की कॉपीराइट स्ट्राइक, कॉपीराइट क्लेम कुछ भी नहीं आए और मैं यूट्यूब से लाखों रुपए की अर्निंग करूं। अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लेते हो बिना स्किप किए तो आप सब चीज़ सीखने वाले हो। अगर आप स्किप कर कर देखोगे तो आप नीचे कमेंट्स में आओगे, फिर आप बोलोगे कॉपीराइट स्ट्राइक, कॉपीराइट क्लेम मुझे आ चुका है। तो यहाँ पर आपको स्किप कर कर नहीं देखना है। अब मैं आपको बताता हूं कि इस टाइप का कंटेंट आप कैसे क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, आपको जिस भी सॉन्ग को lofi सॉन्ग में कन्वर्ट करना है उस सॉन्ग को आपको डाउनलोड कर लेना है और वो सॉन्ग ट्रेंडिंग में होना चाहिए, मतलब वो सॉन्ग रिसेंट में आया हुआ है और अगर आप उस सॉन्ग को क्रिएट करते हो तो आपकी व्यूज़ हंड्रेड परसेंट आने वाली है। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से क्रिएट करना है। आपने सॉन्ग को डाउनलोड कर लिया है, अब यहाँ पर आपको एक टूल की ज़रूरत पड़ने वाली है, उसका नाम मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर यहाँ पर ब्रांड लैब, यहाँ पर उस एप्लीकेशन का नाम है जिस जो आपको प्ले स्टोर पर अवेलेबल मिल जाएगा। आप प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि मैं दूं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में चले आओगे, मेरे टेलीग्राम का लिंक है, वहां मेरे टेलीग्राम पर इस एप्लीकेशन को अपलोड कर दिया है, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो। और ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलना, ठीक है, ज्वाइन ज़रूर कर लेना। वहाँ पर मैं बहुत ही चीज़ वहाँ पर डालने वाला हूँ जिससे आपको बेनिफिट होगा फ्यूचर में। ठीक है, आप ब्रांड लैब एप्लीकेशन को ओपन कर लिया हूँ। ब्रांड लैब एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद अब यहाँ देखो, आपको इस पर अकाउंट बना लेना है, अपनी जीमेल से आपको यहाँ पर साइन अप कर लेना है। फिर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर आ जाएगा। फिर आपको प्लस का आइकन मिल जाएगा, सिंपली प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर ओपन स्टूडियो पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओपन स्टूडियो पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर आ जाएगा। मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ रोटेट कर कर, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब जो आपने सॉन्ग को डाउनलोड किया है उस सॉन्ग को आपको यहाँ पर लाना है। किस तरीके से लाना है, आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर इंपोर्ट फाइल का ऑप्शन आ रहा है, सिंपली इंपोर्ट फाइल पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपके सामने जो आपने सॉन्ग को डाउनलोड किया है वो सॉन्ग आपके सामने आ जाएगा कोई फोल्डर में, जिस फोल्डर में आपने डाउनलोड किया है। अब यहाँ पर देखो दुआ करो मैंने सॉन्ग को डाउनलोड किया है वो यहाँ पर आ चुका है। अब यहाँ पर देखते हो इंपोर्टिंग हो रही है और इंपोर्ट हो चुका है। मैं आपको सॉन्ग यहाँ पर सुना देता हूँ।
थोड़ा सा आगे बढ़ा देता हूँ मैं।
क्या हुआ? क्यों चीख रहे हो तुम दोनों? मॉम ट्यूलिप के।
ये देखो सॉन्ग यहाँ से स्टार्ट हुआ है, ये सॉन्ग, ये मेरा सॉन्ग यहाँ से स्टार्ट हुआ है। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ से इसको ट्रिम कर लूँगा और जो इसका एक्स्ट्रा पार्ट है उसको मैं डिलीट मार दूंगा, क्योंकि मेरा जो सॉन्ग यहाँ से स्टार्ट हुआ है तो मैं वहीं पर रखूँगा, ठीक है। अब क्या करना है, आपको इसको इस तरह से पकड़ना है, इसको पूरा आगे ले जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको इसको आगे ले आना है इस तरह से पकड़ पकड़ के पूरा आपको आगे लेके चले आना है इसको, इसको यहाँ पर इसको पकड़ के इसको पूरा आगे लेके चले आना है, नहीं तो आपके पीछे वो रह जाएगा और आपका सॉन्ग आगे बन नहीं पाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हो ये सॉन्ग मेरा यहाँ से आ चुका है। मैं आपको सॉन्ग सुना देता हूँ, स्टार्टिंग यहाँ से होगी, देख सकते हो जहाँ से मेरी लाइन की स्टार्टिंग है वहां से आपको ट्रिम कर देना है, ठीक है। एक्स्ट्रा पार्ट को आपको रिमूव कर देना है, जो बैकग्राउंड स्टार्टिंग म्यूजिक है उसको आपको रिमूव कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर करना क्या है, अगर आप इसको डायरेक्ट अपने youtube चैनल पर अपलोड करोगे तो आपको स्ट्राइक आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ जो बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है। अगर आप इस ट्रिक को अप्लाई कर लेते हो तो मैं गारंटी देता हूँ आपको कॉपीराइट स्ट्राइक, कॉपीराइट क्लेम नहीं आने वाला है। आपको यहाँ पर एक और म्यूजिक को ऐड करना है, रिलैक्सिंग म्यूजिक। जैसे आप youtube पर सर्च करोगे तो आपको बहुत सारी रिलैक्सिंग म्यूजिक मिल जाएगी। तो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया है, मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आप चाहोगे तो उसकी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अपने टेलीग्राम पर, टेलीग्राम पर चले आना है, वहाँ पर मिल जाएगा आपको, ठीक है। वहाँ पर रेन साउंड आप सर्च करोगे youtube चैनल पर तो आपको बहुत सारा रेन साउंड मिल जाएगा। अब यहाँ पर रेन साउंड आपने डाउनलोड तो कर लिया है, आपको उसको ऐड कैसे करना है, प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोबारा से इंपोर्ट वीडियोस पर चले आना है और यहाँ पर रेन साउंड आ जाएगा। सिंपली रेन साउंड पर क्लिक करना है और वो इंपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो इंपोर्टिंग ऑन हो चुकी है, तो यहाँ पर इंपोर्ट हो रहा है। अब यहाँ पर आपको कुछ देर वेट करना है, मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा सॉन्ग यहाँ पर इंपोर्ट हो चुका है, दो सॉन्ग मेरा यहाँ पर आ चुका है। अब क्या करना है आपको, अब देख सकते हो मेरा ये सॉन्ग आ चुका है, ये मेरा गाना है bollywood song का, और यहाँ पर ये जो सॉन्ग है ये रेन साउंड है। मैं आपको थोड़ा सुना देता हूँ उसको, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा पीछे कर देता हूँ, आपको सुना देता हूँ उसको। देख सकते हो यहाँ पर ये मेरा रेन साउंड है। आपको करना क्या है, जब आपको यहाँ पर आपका जो bollywood song है जो आपने डाउनलोड किया है उसको आपको थोड़ा पीछे से रखना है, ठीक है। इसको पकड़ के थोड़ा सा आपको ले आना है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ से आपको स्टार्ट करना है और जो आपका रेन साउंड है वो स्टार्टिंग से रहेगा, ठीक है। अब क्या करना है आपको, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर एडिट का, आपको सिंपली इस पर जाना है और यहाँ पर आपका दो सॉन्ग यहाँ पर आ जाएगा, रेन सॉन्ग और bollywood song. जो ऊपर वाला bollywood song है और नीचे वाला रेन साउंड है। अब यहाँ पर आपको सेटिंग करना है, जो आपको bollywood song है उसका आपको साउंड को यहाँ पर कम करना है। यहाँ पर देख सकते हो उसको कर देना है सिक्स, यहाँ पर माइनस सेवन डी बी, ठीक है। यहाँ पर मैं कर देता हूँ माइनस सेवन, ठीक, माइनस सेवन कर दिया है। और जो मेरा यहाँ पर जो मेरा ट्रैक है दूसरा वाला जो आपका रेन साउंड है उसको एज इट इज रहने देना है, ठीक है। अब सिंपली आपको इस पर दोबारा से क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर मैं आपको सॉन्ग सुना देता हूँ। मेरा जो सॉन्ग था वो थोड़ा सा डाउन हो चुका है, मतलब उसकी थोड़ा पीच जो थी वो कम हो गई है। अब यहाँ पर थोड़ा सा और आपको इसमें एड ऑन करना है कि YouTube इसको पकड़ ना पाए, YouTube ये ना समझ पाए कि आपने bollywood song को री अपलोड किया है। कैसे आपको इसमें एडिटिंग करना है मैं आपको वो दिखा देता हूँ। आपको सिंपली इस पर ही क्लिक रहने देना है और यहाँ पर देख सकते हो इंपोर्ट ट्रैक लिखा हुआ, सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा ऑडियो, यहाँ पर लिखा हुआ ऑटो पिच, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने बहुत सारा इफेक्ट आ जाएगा। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर हॉल इफेक्ट आपको यहाँ पर ढूंढना है। मैं आपको दिखाता हूँ। अगर आप जैसे आप कमरे बैठते हो ना, जैसे हॉल वाली फीलिंग आती है, उस टाइप का यहाँ पर इफेक्ट लगने वाला है। वो क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको ढूंढना है हॉल, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो लार्ज हॉल लिखा हुआ, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर सेटिंग के आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हो तीन सेटिंग यहाँ पर आ रही है। अब इस तीन सेटिंग में आपको ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ जिससे आपको कॉपीराइट स्ट्राइक, कॉपीराइट क्लेम नहीं आने वाला है। अब यहाँ पर देख सकते हो पहली सेटिंग, दूसरी सेटिंग और तीसरी सेटिंग। अब मैं पहली सेटिंग से यहाँ पर ऑन करता हूँ। अब यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको थोड़ा सा यहाँ पर सेटिंग करना है। अब देख सकते हो यहाँ पर मिक्स लिखा हुआ है, आपको मिक्स को कर देना है यहाँ पर फिफ्टी परसेंट, ठीक है। जैसे आप फिफ्टी परसेंट कर दोगे, अब यहाँ पर जो विड्थ लिखा हुआ है इसको आपको कम कर देना है, यहाँ पर सेवन पॉइंट टू परसेंट कर देना है इसको, सेवन पॉइंट टू परसेंट। देखो मैंने यहाँ पर सेवन पॉइंट इसको थ्री परसेंट कर दिया है, सेवन पॉइंट टू कर देता हूँ मैं इसको। जो मैं एज इट इज बता रहा हूँ आपको एज इट इज उसको अप्लाई करना है अपनी वीडियोस पर, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हो उसको मैंने विड्थ को एज इट इज अप्लाई कर दिया है और साइज को आपको 68 रहने देना है और यहाँ पर इसको नीचे लिखा हुआ है उसको आपको एज इट इज रहने देना है। फिर आपको करना है कि आपको दूसरी सेटिंग में यहाँ पर आ जाना है और यहाँ पर आपको तीन सेटिंग मिल जाएगी, मिक्स और टोन और साइज, ठीक है। अब यहाँ पर जो मिक्स का ऑप्शन है आपको इसको 50% कर देना है यहाँ पर, ठीक है। मैं आपको 50% करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो मैंने इसको 50% कर दिया है और टोन आ रहा है, टोन का ऑप्शन आपको इसको कर देना है यहाँ पर 70%। देख सकते हो मैंने इसको यहाँ पर ट्वेंटी सिक्सटी परसेंट और सेवेंटी परसेंट और यहाँ पर जो साइज आ रहा है आपको इसको थर्टी परसेंट कर देना है, ठीक है, थर्टी परसेंट। अब जो सेटिंग मैंने बताया है उस चीज़ की आपको स्क्रीनशॉट लेना है, जिससे मैं एज इट इज बता रहा हूं अपनी वीडियोस में भी आपको एज इट इज सेटिंग को अप्लाई करना है। इससे पहले वाली आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है और इसकी भी आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो दूसरी सेटिंग में आपको तीसरी सेटिंग में आना है। तीसरी सेटिंग में आपको ऑप्शन मिलता है low, mid, high, mid swap. अब यहाँ पर देख सकते हो लो में क्या करना है आपको, इसको कर देना है आपको यहाँ पर 1.3, ठीक है, 1.3, 1.3। यहाँ पर देख सकते हो 1 पॉइंट मैंने 5 कर दिया है, इसको 3 कर देता हूं मैं, 1.3।
वन पॉइंट थ्री यहाँ पर देखते हो 1.3 मैंने अप्लाई कर दिया है और मिड में आपको एज it is रहने देना है, हाई में आपको करना है थोड़ा सा यहाँ पर सेटिंग करना है। अब यहाँ पर इसको करना है यहाँ पर 7.5, ठीक है, 7.5 देख सकते हो मैंने 7.5, 7.6 आप एज it is रख सकते हो, कुछ हल्का हल्का आगे पीछे बढ़ सकता है। 7.6 रख दिया है और मिड स्वैप में आपको हल्का सा इसको बढ़ा देना है, यहाँ पर 600 तक कर देना है, ठीक है। इसको 600 मैंने कर दिया है। अब क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ से बैक आना है। जैसे ही आप बैक आओगे मैं आपको यहाँ पर सॉन्ग को सुना देता हूँ। अब यहाँ पर आप सॉन्ग सुनो, थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर हॉल वाली फीलिंग आ रही है। जब कोई सुनेगा तो वो सोचेगा कि मैं हॉल में बैठा हूँ और मुझे यहाँ पर सॉन्ग सुनाई दे रहा है। तो कितना ज़बरदस्त मैंने यहाँ पर सॉन्ग को एडिट कर दिया है, ठीक है। अब क्या करना है, ये सॉन्ग आपका यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब इसमें काइन मास्टर में ले जाकर थोड़ी बहुत और एडिटिंग करना पड़ेगा, मैं आपको दिखा दूंगा किस तरीके से करना है। अभी आपने सॉन्ग को कंप्लीट कर लिया है, अब इसको आपको सेव करना है। सेव करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर एरो का ऑप्शन मिल जाएगा, सिंपली आपको एरो के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर सेव पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पर नाम दे देना है, lofi सॉन्ग मैं दे देता हूँ, lofi सॉन्ग। मैंने यहाँ पर lofi सॉन्ग दे दिया है। अब यहाँ पर करना क्या है, देखो मैंने lofi सॉन्ग दे दिया, मैं सिंपली बैक करता हूँ यहाँ से, यहाँ पर मैं बैक कर देता हूँ उसको, ठीक है। वैसे आप बैक करोगे आपको सेव पर सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव पर क्लिक करोगे, अब यहाँ पर ये सर्कल बनकर आ गया है, यहाँ पर सेव हो रहा है धीरे धीरे। जैसे ही आप अपने गैलरी में सेव हो जाएगा, अब यहाँ पर देख सकते हो, आपको करना क्या है, आपको व्यू के ऑप्शन पर सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप व्यू के ऑप्शन पर क्लिक करोगे, अब यहाँ पर देखो नीचे, अभी डायरेक्टली वो सेव नहीं हुआ है, अब यहाँ पर आपका सेव होगा गैलरी में। अब देखो यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है और ऑडियो पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर कैंसिल पर क्लिक कर देना है। अब ये सॉन्ग आपके, आपके फाइल मैनेजर में आ चुका है। अब क्या करना है, आपको इसको कन्वर्ट करना है वीडियो फॉर्मेट में, क्योंकि वीडियो फॉर्मेट में ही आप YouTube पर अपलोड कर सकते हो। उसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी फुटेज की। फुटेज को आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड कहाँ से करना है, आपको चले लेना दोबारा से क्रोम ब्राउजर पर और आपको नेक्स्ट आपको यहाँ पर ऑन कर लेना है और यहाँ पर सर्च कर लेना है पिक्सल्स। जैसे आप पिक्सल्स सर्च करोगे तो आपके सामने पिक्सल की सबसे पहली वेबसाइट आ जाएगी, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। यहाँ पर सर्च करोगे, यहाँ पर सॉन्ग बैकग्राउंड। जैसे ही आप सॉन्ग बैकग्राउंड पर क्लिक करोगे, सर्च करोगे तो आपके सामने इस तरह का यहाँ पर इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है फोटोज़ और यहाँ पर लिखा हुआ है वीडियोस। आपको वीडियोस चाहिए तो आपको वीडियोस पर क्लिक करना है, अगर आपको फोटोज़ चाहिए तो आपको फोटोज़ पर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर फोटोज़ डाउनलोड करने, यहाँ पर वीडियोस डाउनलोड करने वाला हूँ, तो मैं वीडियोस के सेक्शन में आ चुका हूँ।
अब यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारी यहाँ पर फुटेज आपको मिल रही है, आपको किसी भी फुटेज को यहाँ से डाउनलोड कर लेना है जो lofi सॉन्ग में बैकग्राउंड में आपके चलती रहेगी, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ये आपके यहाँ पर सॉन्ग आ गया है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ, थोड़ा सा ये अट्रैक्टिव लग रहा है, जो आपको लगे कि हाँ आपके सॉन्ग के साथ सूट करे, उस सॉन्ग को आपको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हो ये सॉन्ग आ चुका है, इसको मैं फ्री डाउनलोड पर सिंपली क्लिक कर कर और यहाँ पर क्रॉस पर सिंपली क्लिक कर कर ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। ये डाउनलोड हो चुका है। अब सिंपली करना क्या है आपको, आपको अपने मोबाइल में काइन मास्टर को ओपन करना है, ठीक है। काइन मास्टर को ओपन करने के बाद मैं आपको बताता हूँ क्या सेटिंग करना है उसमें। काइन मास्टर को जैसा ही आप ओपन करोगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब क्या करना है, यहाँ पर आपको न्यू प्रोजेक्ट सेलेक्ट करना है। यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट सेलेक्ट करोगे और यहाँ पर रेशियो सेलेक्ट करना है 16.9। यहाँ पर 16.9 रेशियो सेलेक्ट करने के बाद क्रिएट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्रिएट पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपने फुटेज को डाउनलोड किया है तो फुटेज को ऐड करने के लिए यहाँ पर आपको सिंपली डाउनलोड के ऑप्शन पर जाना है और यहाँ पर बहुत सारी फुटेज आपके सामने आ जाएगी। जितना भी फुटेज मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ उसकी लिंक मैं अपने टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ पर जाकर डाउनलोड भी कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहली फुटेज को मैं ये ले लेता हूँ और दूसरी फुटेज को मैं यहाँ पर ये ले लेता हूँ, ठीक है। अब ये देख सकते हो दोनों फुटेज यहाँ पर आने वाली है थोड़ी देर में। थोड़ा मेरा मोबाइल स्लो है इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है, ठीक। अब यहाँ पर देख सकते हो एक फुटेज आ चुकी है। अब मैं दूसरी फुटेज को यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ। देख सकते हो दो फुटेज मेरी यहाँ पर ऐड हो चुकी है। यहाँ पर देख सकते हो दो फुटेज ऐड हो चुकी है और ये नॉन कॉपीराइटेड है, ठीक। इस पर कोई भी तरीके का कॉपीराइट क्लेम आपको नहीं आने वाला है, ये कॉपीराइट फ्री है, ठीक है। आपको करना क्या है, अब जो आपने सॉन्ग को डाउनलोड बना लिया है उस सॉन्ग को आपको यहाँ पर लाना है। किस तरीके से लाना है मैं आपको वो बता देता हूँ। आपको सिंपली ऑडियो ऑप्शन पर चले आना है और यहाँ पर जहाँ पर आपने सॉन्ग को एक्सपोर्ट किया है वो सॉन्ग आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो नीचे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आप देख सकते हो lofi सॉन्ग, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है lofi सॉन्ग, आप उस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने देखो ये सॉन्ग मेरा आ चुका है। ये देखो मेरा सॉन्ग यहाँ पर आ चुका है। अब यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत सेटिंग करना है जिससे आपको कॉपीराइट फ्री, बिल्कुल आप कॉपीराइट फ्री जाओगे और आपको youtube पर किसी, किसी तरीके के आपको स्ट्राइक नहीं आने वाले, मैं गारंटी देता हूं आपको। यहाँ पर आप देखो आपको सिंपली सॉन्ग पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको वॉल्यूम पर चले आना है और यहाँ पर इसको क्या कर देना है, इसको थोड़ा सा आपको कर देना है 90, यहाँ पर कर देना है 90%, ठीक, 90 टू 91% कर सकते हो आप। आपको सिंपली 91% कर दिया, अब सिंपली आपको यहाँ से बैक आ जाना है। अब यहाँ पर करना क्या है, आपका सॉन्ग यहाँ पर बनकर तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर जो आपने सॉन्ग को रखा हुआ है, मेरे सॉन्ग का नाम है यहाँ पर, मेरे सॉन्ग का नाम मैं यहाँ पर इंटर कर देता हूँ। मैं यहाँ पर सॉन्ग लिख देता हूँ lofi सॉन्ग, ठीक है। आपको सिंपली टेक्स्ट पर क्लिक करना है। लिखने के लिए आपको सिंपली लेयर के ऑप्शन पर जाना है और टेक्स्ट के ऑप्शन पर चले आना है और यहाँ पर लिख देना है lofi सॉन्ग।
lofi song. मैंने यहाँ पर lofi सॉन्ग को यहाँ पर लग लिख दिया है और यहाँ पर मैं इसको जूम कर लेता हूँ बड़ा सा, ठीक है। ये देखो यहाँ पर मैं लग दिया इस तरह से और इसमें मैं फॉन्ट देता हूँ कि थोड़ा सा और अट्रैक्टिव लगे, ठीक है। अब यहाँ पर सिंपली फॉन्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर इसको मैं दे देता हूँ बढ़िया सा फॉन्ट, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो मैंने फॉन्ट यहाँ पर दे दिया है। अब ये थोड़ा सा अट्रैक्टिव लग रहा है, ठीक है। अब देखो ये थोड़ा इसको पकड़ कर पूरा आपको आगे तक ले जाना है, जहाँ तक आपका सॉन्ग चल रहा है पूरा इसको आगे तक लेके चले जाना है। देख सकते हो पूरा मैं इसको आगे ले जाता हूँ। अब यहाँ पर देख सकते हो मैंने इसको आगे तक लेके जहाँ तक मेरा सॉन्ग है। अब मेरा सॉन्ग यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। मैं आपको थोड़ा सा सॉन्ग का सैंपल देता हूँ किस तरह का मेरा सॉन्ग यहाँ पर बनकर तैयार हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर सॉन्ग सुनो आप।
तेरी याद सांसें लेने देती नहीं मुझको, कोशिश बहुत की।
अब यहाँ पर देख सकते हो कितना ज़बरदस्त मैंने यहाँ पर lofi सॉन्ग को क्रिएट कर दिया है। इस तरीके से आपको भी अपना lofi सॉन्ग को क्रिएट करना है। जितनी भी मैंने सेटिंग बताया है सब चीज़ को आपको एज अ टीज अप्लाई करना है, फिर आपको कोई भी तरह की कॉपीराइट स्ट्राइक, कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। मैं आपको हंड्रेड परसेंट कहता हूँ जो मैंने सेटिंग बताया है उस सेटिंग को अगर आप अप्लाई करते हो अपनी वीडियोस पर तो आपको कोई भी तरीके का स्ट्राइक नहीं आने वाला है। यहाँ पर मेरा सॉन्ग बनकर रेडी हो चुका है। अब क्या करना है, आपको इसको एक्सपोर्ट करना है, ठीक है। आपको सिंपली एरो पर क्लिक करना है। एरो पर जैसे आप क्लिक करोगे इसको आपको रख देना है 14.40 पिक्सल और फ्रेम रेट कर देना है थर्टी, थर्टी फ्रेम रेट कर देना है और आपको बिट रेट जो है इसका बिट रेट आपको फुल कर देना है और सेव एज वीडियोस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये आपकी गैलरी में डायरेक्ट आ जाएगी। आप इस lofi सॉन्ग को अपने YouTube channel पर क्रिएट कर कर अपलोड करोगे तो आपकी lofi सॉन्ग पर वीडियोस वीडियोस पर 100% मिलियन में व्यूज़ आने वाला है। शर्त यह है जो सॉन्ग रिसेंट में आया है उस सॉन्ग को आपको lofi सॉन्ग में कन्वर्ट करना है। अगर आप उस सॉन्ग को अप, अपने YouTube चैनल पर अपलोड करोगे तो 100% व्यूज़ आने वाला है और आपका YouTube चैनल मोनेटाइज होगा और आप YouTube से लाखों रुपए की अर्निंग करने वाले हो। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी सीखने को मिला तो आपको इस वीडियो को एक लाइक कर देना है। मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि मैं इस चैनल पर इस तरह कंटेंट लाता रहता हूं, तो इस चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है। तो मिलते हैं इस तरह की नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोस, तब तक टाटा।